Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको Azure storage account कैसे बनाते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। उम्मीद है कि आपने मेरे लास्ट के वीडियोस देखे होंगे। अगर आपने उनको मिस किया है या फिर स्किप किया है तो आप प्लीज़ उन वीडियोस को पहले देखिए, ओके। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Azure पोर्टल में आप जाके सर्च मारेंगे स्टोरेज और मैं storage account पे जाऊंगा। यहाँ पर मैं ऐड पे क्लिक करूँगा। ऐड पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर अपना एक रिसोर्स ग्रुप बना लेता हूँ, संदीप बना लेता हूँ, ओके। ओके पे क्लिक करता हूँ। Storage account नेम दूंगा मैं। मेक श्योर करना कि आप यहाँ पर जो है एक यूनिक नेम दें, तो मैं कुछ भी एक नाम दे देता हूँ, स्टोरेज ऐसा कुछ करके कुछ भी नाम दे दिया मैंने, ओके। रीजन मैं फ़िलहाल लोकेशन ईस्ट यूएस ही चूज़ कर रहा हूँ। परफॉर्मेंस, स्टैंडर्ड और प्रीमियम ये मैं ऑलरेडी अपने लास्ट के वीडियोस में बता चुका हूँ। मैं फ़िलहाल इसको स्टैंडर्ड रहने देता हूँ। अकाउंट काइंड यहाँ पर मैं ऑलरेडी लास्ट के वीडियोस में बता चुका हूँ, तो इसलिए मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा। फ़िलहाल मैं यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन ही चूज़ कर लेता हूँ। और रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन भी मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर एल आर एस सेलेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि जैसे कि मैंने बोला ये थोड़ा सस्ता है, थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिव है, ओके। ब्लॉब एक्सेस टीयर भी मैं ऑलरेडी लास्ट वीडियोज़ में बता चुका हूँ। उसके बाद मैं सीधा नेक्स्ट पर क्लिक, क्लिक करता हूँ। अब नेटवर्किंग में यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देता है। यहाँ पर पहले जो है कुछ दो तीन महीने पहले तक जो है यहाँ पर सिर्फ दो ही ऑप्शन दे रहा था आपको, पब्लिक एंड पॉइंट और I think public end point selected network करके। ये एक तीसरा एक ऑप्शन और लेके आए हैं Azure वाले, प्राइवेट एंड पॉइंट करके। तो पब्लिक एंड पॉइंट का मतलब ये होता है कि आप अपने storage account को कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो अगर आप पब्लिक एंड पॉइंट सेलेक्ट करते हो। इसमें लिखा है देखो ऑल नेटवर्क्स करके, यानी कि आप ओवर द इंटरनेट आप कहीं से भी इसको एक्सेस कर सकते हो। ये मतलब कोई भी बंदा इसको एक्सेस कर सक-, कर सकता है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ओके। पब्लिक एंड पॉइंट अगर सेलेक्टेड नेटवर्क सेलेक्ट करते हो तो इसमें इसका मतलब यह है कि आप ओवर द इंटरनेट किसी सेलेक्टेड आप अपने वर्चुअल नेटवर्क से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको देखो जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया तो यहाँ पर वर्चुअल नेटवर्क पूछ रहा है कि आपका वर्चुअल नेटवर्क कौन सा है, ओके। अगर आप चाहते हो कि पब्लिकली वो सबके लिए ओपन ना हो और आप जो आपके Azure में वर्चुअल नेटवर्क हो उस वर्चुअल नेटवर्क के मशीन से ही ये एक्सेस होना चाहिए, तो आप पब्लिक एंड पॉइंट सेलेक्ट कर सकते हो। तीसरा इन लोगों ने एक लेटेस्ट इंट्रोड्यूस किया है कि प्राइवेट एंड पॉइंट। तो प्राइवेट एंड पॉइंट जो होता है ये ओवर द इंटरनेट नहीं होगा एक्सेस, ये आपका प्योरली वर्चुअल नेटवर्क के अंदर ही एक्सेस होगा विद प्राइवेट आईपीज। जो भी प्राइवेट आईपीज है वर्चुअल मशीन में लगे हुए हैं या फिर सबनेट में जो भी प्राइवेट आईपीज हैं आप उनसे ही एक्सेस कर सकते हो। अब एग्जाम्पल दूं तो जैसे अगर मान लो आपका ऑन प्रेमिसेस का मशीन है तो और आपका जो है Azure में एक आपने Azure storage account बना रखा है, ओके, और दोनों के बीच में आपने जो है, अ, कनेक्टिविटी स्टैब्लिश कर रखी है साइड टू साइड वीपीएन के थ्रू या जो भी एक्सप्रेस राउट के थ्रू आपने कनेक्टिविटी स्टैब्लिश कर रखी है, तो आप क्या कर सकते हो, private IP, using a private IP आप जो है Azure storage account को एक्सेस कर सकते हो। अब इसमें प्राइवेट एंड पॉइंट जो है आप जब ऐड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ सर्विस देता है।
कि जैसे रिसोर्स ग्रुप कौन सा है, लोकेशन कौन सा है, नाम देना पड़ेगा आपको प्राइवेट एंड पॉइंट का। ऊपर से स्टोरेज सब रिसोर्स, कौन से स्टोरेज सब रिसोर्स आप कौन सा यूज़ करना चाहते हो। स्टोरेज अकाउंट में आप ब्लॉब यूज़ करना चाहते हो, फाइल यूज़ करना चाहते हो, टेबल या फिर क्यू या फिर ये वेब या डी एफ एस, आप ये सब यूज़ कर सकते हो। आपको वन बाय वन ऐड करना पड़ेगा यहाँ पर। अगर आप ब्लॉब करना चाहते हो तो ब्लॉब सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हो, फाइल करना चाहते हो तो फाइल शेयर करना चाहते हो तो फाइल सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हो। और वर्चुअल नेटवर्क आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि ऑब्वियसली इस वर्चुअल नेटवर्क को आप अपने ऑन प्रेमिसेस के साथ कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करोगे, राइट। अगला है इसमें आपको प्राइवेट डीएनएस जोन, आप अपना डीएनएस जोन भी बना सकते हो इसमें। तो मैं इसका एक, मैंने माइक्रोसॉफ्ट का डॉक्यूमेंट ओपन किया है, तो ये आपको एक थोड़ा सा एक आइडिया दे देगा कि प्राइवेट लिंक रिसोर्स क्या है, प्राइवेट डीएनएस जोन क्या है और पब्लिक डीएनएस जोन। तो मैं यहाँ पर आपको स्टोरेज अकाउंट का दिखाता हूँ। तो यहाँ पर नीचे आऊँगा तो देखो स्टोरेज अकाउंट में यहाँ पर अगर आप पब्लिक जो डीएनएस रहेगा ब्लॉब का, तो blob dot core dot Windows dot net रहेगा, ओके, डीएनएस नेम। और अगर आप प्राइवेट यूज़ करोगे तो private link dot blob dot core dot Windows dot dot net रहेगा। उसी तरह अगर आप फाइल यूज़ करते हो इसमें, सॉरी टेबल यूज़ करते हो तो टेबल का ऐसा रहेगा, क्यू का ऐसा इस टाइप का प्राइवेट लिंक बनेगा और स्टोरेज अकाउंट का जो यूआरएल बनेगा फाइल का वो इस तरह से बनेगा, ओके। तो ये था आपका प्राइवेट लिंक जो कि आपका with using a private IP से ही आप एक्सेस कर सकते हो, not over the internet but using a private IP, okay. जैसे आप सेम नेटवर्क में करते हो ना, आप कोई भी फाइल सर्वर सेम नेटवर्क में एक आईपी से एक्सेस करते हो, तो सेम ये भी वैसे ही रहेगा using a private DNS zone के जोन कॉन्फ़िगर करके, ओके। तो फिलहाल मैं इसको public end point all network कर देता हूँ। अब जो है ये Azure एक नया एक और ऑप्शन लेके आ गया है, नेटवर्क राउटिंग। राउटिंग प्रेफरेंस में आपको दो ऑप्शन देता है, एक तो माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क राउटिंग जो कि डिफ़ॉल्ट है और दूसरा इंटरनेट राउटिंग। <coughs> इंटरनेट राउटिंग पहले ही ऑप्शन नहीं आता था, लेकिन अभी जैसे कि मैंने बोला फ्रीक्वेंटली Azure माइक्रोसॉफ्ट जो है अपडेट करता रहता है अपने Azure पोर्टल को, तो ये एक नया ऑप्शन लेके आ गए हैं। तो बेसिकली कैसा है कि जो भी आपका जो भी ट्रैफिक जाता है Azure स्टोरेज पे, या Azure स्टोरेज से आपके क्लाइंट के नेटवर्क में जो भी ट्रैफिक जा रहा है, वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क राउटिंग के थ्रू ही जाता है। जो माइक्रोसॉफ्ट का उनका खुद का बैक बैकबोन है, जो उन्होंने फाइबर, बहुत सारी फाइबर्स उन्होंने उन लोगों ने बिछा रखी है, उस फाइबर के थ्रू जाता है। लेकिन इसमें माइक्रोसॉफ्ट जो नेटवर्क राउटिंग है, अगर ये ऑप्शन चूज़ करते हो तो इसमें आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन ये मिलता है कि आपको प्रीमियम सर्विस मिलेगी, यानी कि आपके पास जो Azure storage account अगर आप कहीं से भी एक्सेस करोगे तो वो बहुत ही फास्ट होगा, उसमें लेटेंसी बिल्कुल नहीं होगी, ओके। बट कॉस्ट के मामले में थोड़ा सा ज़्यादा है। दूसरा जो है अब, अब जो है इन लोगों ने एक और ऑप्शन दिया, इंटरनेट राउटिंग। तो इंटरनेट राउटिंग में क्या होता है कि इसमें लेटेंसी रहेगी और ये क्या करेगा, यानी कि क्लाइंट के मशीन से अगर कभी भी आप क्लाइंट किसी क्लाइंट के मशीन से Azure storage account एक्सेस करोगे तो वो क्या करेगा, पहले आईएसपी के पास जाएगा, फिर आईएसपी के जो नेटवर्क है, जो हब है, उनके यहाँ जाएगा, फिर वहाँ से जो है वो Azure storage account में Azure storage account जहाँ पर है उस वाले नेटवर्क में एंटर करेगा। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क राउटिंग में आपका जो है आईएसपी के नेटवर्क में नहीं जाएगा, आपके पास एक आईएसपी रहेगा, वहाँ से जो है डायरेक्टली वो माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क जो उनका हब है, बैकबोन है माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क का, वहाँ पर जाके फिर वो रीजन में जाके आप Azure storage account एक्सेस कर सकते हो। जबकि इंटरनेट राउटिंग में आपको जो है आईएसपी के थ्रू फिर आईएसपी के नेटवर्क में जाएगा, फिर जाके वो Azure storage account जो Azure में Azure का जो नेटवर्क रहेगा वहाँ पर जाएगा। तो दोनों में फ़र्क इतना ही है कि माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क राउटिंग जो है माइक्रोसॉफ्ट वैसे भी रिकमेंड करता है क्योंकि इसमें आपको प्रीमियम परफॉर्मेंस मिलता है, आपको लो लेटेंसी मिलती है। इंटरनेट राउटिंग में आपको जो है कॉस्ट कम मिलेगा, कॉस्ट, कॉस्ट के हिसाब से सस्ता है, लेकिन इसमें लेटेंसी ज़्यादा मिलने के आपको चांसेस हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा लेटेंसी होगी, इनफ्रीक्वेंट एक्सेस का इशू हो सकता है। ओके, नेक्स्ट आते हैं डेटा प्रोटेक्शन। अब डेटा प्रोटेक्शन में यहाँ पर आपको रिकवरी में आपको turn on turn on point in time restore का ऑप्शन दे रहा है। ये बेसिकली आपको ब्लॉब के लिए देता है कि मतलब क्या है इसका कि अगर मान लो एक्सीडेंटली किसी यूज़र ने ब्लॉब डिलीट कर दिया, ओके, कंटेनर, अभी जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि ब्लॉब बनाना है तो आपको कंटेनर बनाना पड़ेगा, उसके अंदर आप ब्लॉब बना सकते हो। तो मान लो अगर कंटेनर ही डिलीट कर दिया तो कोई चांस ही नहीं है फिर रिस्टोर करने का, राइट। लेकिन अगर मान लो किसी बंदे ने एक्सीडेंटली ब्लॉब डिलीट कर दिया या फिर एप्लीकेशन आप एक्सेस करवा रहे हो और एप्लीकेशन की वजह से कुछ ब्लॉब जो है करप्ट हो गया, जो भी उस ब्लॉब के अंदर डेटा था, तो उस सिनेरियो में turn on point in time restore अगर आपका इनेबल है तो आपका लास्ट स्टेट, स्टेट जो भी था, एक्चुअल ओरिजिनल स्टेट, वो स्टेट पे आपका रिस्टोर कर देगा इंस्टेंटली अगर आपने इसको इनेबल किया है तो। ओके, दूसरा ऑप्शन है turn off, sorry turn on soft delete for blobs. तो ये मैं जो है सॉफ्ट डिलीट का जो मैं बोल चुका हूँ, ये मैं आपको uh, जो रिकवरी सर्विस वॉल्ट है वहाँ पर भी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बट फिर भी बता देता हूँ। अगर आप सॉफ्ट डिलीट ब्लॉब के लिए ऑन करते, करते हो तो इसका मतलब क्या है कि अगर आपका ब्लॉब डिलीट हो गया तो आपके पास एक, एक टाइम ड्यूरेशन जो भी आप यहाँ पर डालोगे, keep deleted blobs in days, जितने भी दिन आप यहाँ पर रखोगे उतने दिन तक आप उसको रिकवर कर सकते हो अपने ब्लॉब्स को। तो यहाँ पर सिर्फ ब्लॉब की बात हो रही है इसमें, turn on soft delete for blobs. तो इन केस आप जो भी यहाँ पर ड्यू डेज यहाँ पर डिफाइन करोगे और आपका ब्लॉब डिलीट हो गया है तो वैसे सिनेरियो में आप उतने दिन के अंदर अंदर आप ब्लॉब को रिस्टोर कर सकते हो। ओके, दूसरा आता है turn on soft delete for container. अब यहाँ पर ये तो ब्लॉब दे रहा था, लेकिन यहाँ पर अब कंटेनर का भी ये लोग ऑप्शन लेके आए हैं। पहले ये ऑप्शन नहीं आता था, बट मैं आपको लेटेस्ट Azure का बता रहा हूँ, इसलिए मैं एक फीचर बता रहा हूँ। अब अगर सेम वही सिनेरियो है कि अगर आपका कंटेनर डिलीट हो गया तो आप जो भी डेज डिफाइन करोगे ऑन करने के टाइम पे, वो डेज के अंदर अंदर आप कंटेनर को भी रिकवर कर सकते हो। ओके, तो इसमें कुछ ऑप्शन दिया हुआ है कि sign up is currently required to utilize the container soft delete feature.
on a per subscription basis. तो मतलब वो कहता है कि आपको साइन इन करना पड़ेगा, तो आप माइक्रोसॉफ्ट के डॉक्यूमेंट में यहाँ पर जाके या फिर इस लिंक में क्लिक करके आप उसको इनेबल कर सकते हो। बट क्योंकि मैं डेमो दिखा रहा हूँ आपको, एक storage account के बारे में बता रहा हूँ, तो मैं इसलिए मैं ये सब नहीं कर रहा हूँ। ओके, तो जस्ट अंडरस्टैंडिंग के लिए ध्यान रखिए, turn on point in time restore क्या होता है, सॉफ्ट डिलीट क्या होता है ब्लॉब्स के लिए, सॉफ्ट डिलीट कंटेनर के लिए क्या होता है। अब आते हैं soft delete for file share. अगर आप फाइल शेयर यहाँ पर टर्न ऑन करते हो सॉफ्ट डिलीट, तो इसका भी मतलब वही है कि जितने भी दिन आप यहाँ डिफाइन करोगे और आपने कोई फाइल शेयर, जो भी आप फाइल्स डालोगे, ओके, ये मैं जैसे कि लास्ट वीडियोस में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जब भी आप storage account बनाओगे तो आपको चार टाइप के अकाउंट्स बन बना सकते हो, जैसे कि ब्लॉब हो गया, फाइल शेयर हो गया, टेबल हो गया और क्यू। तो ये फाइल शेयर के लिए दे रखा है कि अगर आपने कोई फाइल शेयर डिलीट कर दिया है और आपने इसको इनेबल किया हुआ है तो जितना दिन आपने डिफाइन किया होगा आप उसके अंदर अंदर अपने फाइल शेयर को प्रीवियसली जो भी रहेगा ओरिजिनल स्टेट उसमें रिस्टोर कर सकते हो, डेटा रिस्टोर कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट अभी ये फिर से एक नया फीचर लेके आया। इन लोगों ने, माइक्रोसॉफ्ट ने storage account में बहुत सारे चेंजेस करे हैं, जैसे कि ट्रैकिंग लेके आ गए और turn on blob change feed हो गए। तो टर्न ऑन वर्जनिंग जो है ये बेसिकली आपका ब्लॉब का वर्जनिंग को कंट्रोल करता है, यानी कि जब भी आप वर्जन कुछ ब्लॉब यानी कि Azure जो ब्लॉब है उसमें कुछ भी चेंज करते हो या फिर रिकवरी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्चुअली ये वर्जनिंग को मेंटेन करता है कि भाई मेरा पहला वर्जन कौन सा था, मेरा जब मैंने ब्लॉब में चेंज किया तो मेरा नेक्स्ट वर्जन क्या है। तो आपको ईजी रहे अगर आपने ब्लॉब को रिस्टोर करना हो या रिकवर करना हो तो उस सिनेरियो में आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि हाँ भाई मेरा लास्ट वर्जन ये था तो मुझे ब्लॉब जो भी मेरा है वो उसके उस सिनेरियो में मेरा लास्ट वर्जन पे रिस्टोर होना चाहिए। ओके, तो टर्न ऑन वर्जनिंग करोगे तो ये वर्जनिंग भी मेंटेन करेगा आपका। Okay, turn on blob change feed. अब ये ब्लॉब चेंज फीड क्या है कि यानी कि एक ब्लॉब में आप कुछ भी चेंजेस करते हो, चाहे डिलीट करते हो, मॉडिफाई करते हो, क्रिएट करते हो, अपलोड करते हो ब्लॉब को, तो उसका ट्रांजेक्शन लॉग्स जो है वो जनरेट करता है उस ब्लॉब के अंदर। ओके, तो ये जस्ट सिर्फ ट्रांजेक्शन लॉग्स जनरेट करने के लिए आता है ताकि अगर कुछ भी इशू आए आपके ब्लॉब में तो आप उसको ट्रबल शूट कर सको। ओके, नेक्स्ट जाते हैं एडवांस में। तो एडवांस में आपको सिक्योरिटी के कुछ ऑप्शंस दे, ऑप्शंस देता है, जैसे कि सिक्योर ट्रांसफर रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पर इनेबल डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि आपका Azure storage account में जो भी रिक्वेस्ट आएगी वो अगर आप इसको इनेबल करते हो तो आपकी जो भी रिक्वेस्ट आएगी एच टी टी पी एस के थ्रू तो उसको ही एक्सेप्ट करेगा। बाकी एच टी टी पी एस के अलावा कोई भी प्रोटोकॉल से रिक्वेस्ट आएगी तो उसको रिजेक्ट कर देगा। यानी कि एच टी टी पी से अगर रिक्वेस्ट आएगी Azure storage account में तो वो एक्सेस उसको रिस्ट्रिक्ट कर देगा, उसको प्रोहिबिट कर देगा। अगर आप डिसेबल करते हो तो चाहे एच टी टी पी से रिक्वेस्ट आए या एच टी टी पी एस से आए, आपका जो है वो अलाउ करेगा एक्सेस करने के लिए। ओके, तो बाय डिफ़ॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट बोलता है कि भाई तुम इसको सिक्योर रखो, इनेबल करो ताकि जो भी रिक्वेस्ट आए वो एच टी टी पी एस से ही आए, बाकी सारी जो भी रिक्वेस्ट है एच टी टी पी एस के बाहर की वो सबको रिजेक्ट कर दे।
अलाउ ब्लॉब पब्लिक एक्सेस, तो यहाँ पर आपको जो है इनेबल और डिसेबल दे रहा है आपको। ओके, तो इसका मतलब क्या है, अगर आप डिसेबल करते हो तो आप ओवर द इंटरनेट इसको एक्सेस ही नहीं कर पाओगे। ओके, तो अगर आपको पब्लिकली इसको एक्सेस कराना है ताकि कोई भी बंदा ब्राउज़र के थ्रू या फिर स्टोरेज एक्सप्लोरर के थ्रू, जो कि मैं आगे बताने वाला हूँ, उसके थ्रू एक्सेस करना चाहता है, तो आप उसको इनेबल कर सकते हो। तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल है तो इनेबल ही रहने देता हूँ मैं। ओके, अब आता है मिनिमम टीएलएस वर्जन। तो यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ने कुछ तीन वर्जन दे रखे हैं, ये शायद 1.2 अभी लेटेस्ट वर्जन है। तो बेसिकली टीएलएस क्या होता है, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी होता है, जो कि आपका क्लाइंट एप्लीकेशन और Azure storage account के बीच में जो भी कम्युनिकेशन होता है उसको इनक्रिप्ट करता है ये यूजिंग टीएलएस। ओके, तो ये अलग-अलग वर्जन है। तो बेसिकली टीएलएस क्या है, एक स्टैंडर्ड जो है क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल बोलते हैं इसे, जो कि आपकी प्राइवेसी, जो भी डेटा है, डेटा इंटीग्रिटी और डेटा प्राइवेसी को मेंटेन करता है, जो भी क्लाइंट और स्टोरेज के बीच में ओवर द इंटरनेट, जब आप क्लाइंट से Azure storage account को ओवर द इंटरनेट एक्सेस करते हो तो उसके बीच की जो डेटा प्राइवेसी है या डेटा इंटीग्रिटी है उसको मेंटेन करके रखता है यूजिंग अ स्टैंडर्ड का क्रिप्टोग्राफी प्रोटोकॉल। ओके, तो ये टीएलएस वर्जन हो गया। अगला है इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रिप्शन। तो अब ये एक और नया फीचर लेके आ गए, पहले ये सब नहीं आता था, अभी एक दो महीने पहले तक तो नहीं, नहीं था ये, लेकिन अभी देख रहा हूँ तो मैं नए नए फीचर आ गए हैं। तो बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रिप्शन क्या है कि Azure storage account जो है माइक्रोसॉफ्ट बोलता है कि बाय डिफ़ॉल्ट इनक्रिप्टेड रहता है, और इनक्रिप्टेड कौन सा इंक्रिप्शन रहता है उसका 256 बिट AES encryption से इनक्रिप्टेड रहता है। लेकिन वो जो इंक्रिप्शन रहता है वो सर्विस लेवल पर रहता है। तो माइक्रोसॉफ्ट कहते हैं कि भाई हम तो ऑलरेडी इनक्रिप्ट करके देते हैं ताकि तुम्हारा डेटा जो है सिक्योर रहे, सेफ रहे, लेकिन अगर तुमको इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे भी अगर इंक्रिप्शन लगाना है तो आप इसको इनेबल कर सकते हो। तो इनेबल करने के लिए इन लोगों ने बोला है कि आपको साइन अप करना पड़ेगा तो ही आप इनेबल कर सकते हो। तो इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रिप्शन का मतलब अगर ऑलरेडी जैसे कि मैंने बोला माइक्रोसॉफ्ट जो है इनक्रिप्ट करके रखता है जो भी आप स्टोरेज अकाउंट बनाते हो ताकि डेटा की प्राइवेसी बनी रहे और सिक्योर रहे। और माइक्रोसॉफ्ट कहता है कि अगर आप इसको डबल इंक्रिप्शन लगाना चाहते हो, यानी कि जो माइक्रोसॉफ्ट इंक्रिप्शन लगाता है वो सर्विस लेवल पे लगाता है, लेकिन अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे भी लगाना चाहते हो तो आप इसको साइन अप करके इनेबल कर सकते हो। ओके, अगला है Azure फाइल्स। तो लार्ज, इसमें Azure फाइल्स में लार्ज फाइल शेयर, इसमें डिसेबल इनेबल दो ऑप्शन दे रखे हैं, यानी कि अगर आप 100 टेराबाइट तक या फिर उससे ज़्यादा आप फाइल शेयर्स बनाना चाहते हो तो आप उसको इनेबल कर सकते हो, या फिर बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल रहने दो। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये सारे के सारे ऑप्शंस चूज़ कर सकते हो। डेटा लेक स्टोरेज जनरेशन 2, ये बेसिकली आपका जो बिग डेटा रहता है, ओके, जैसे सीक्वल में डेटाबेस रहता है, बहुत लार्ज डेटाबेस रहता है जहाँ पर उस सिनेरियो में यूज़ होता है। तो मुझे इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट इन फ्यूचर में मैं आपको ज़रूर इसके बारे में बताऊंगा। ओके, यहाँ पर आपका एन एफ एस जो है, अगला ऑप्शन है N F S V three, ये एक और नया फीचर लेके आ गए हैं। तो यहाँ पर इनेबल और डिसेबल है, इसके लिए भी यहाँ पर बोलता है कि आपको साइन अप करना पड़ेगा। तो एन एफ एस आपका बेसिकली क्या होता है, पहले माइक्रोसॉफ्ट ने ये ऑप्शन नहीं दिया था, लेकिन यहाँ पर N F S V three का जो फीचर लेके आए हैं ये लोग ब्लॉब के लेके आए हैं। तो कैसा होता है कि अभी मान लो फाइल सर्वर अगर आप बनाते हो तो आप जो है उसको माउंट कर सकते हो ड्राइव को, राइट। आप किसी भी वर्चुअल मशीन में, क्लाइंट मशीन में आप उसको माउंट कर सकते हो उस ड्राइव को। तो वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट क्या बोलता है कि अब तुम जो ब्लॉब तुम बनाओगे, जो Azure storage account के अंदर जो ब्लॉब बनाओगे, तुम उसको भी किसी भी लिनक्स वर्चुअल मशीन या वर्चुअल, विंडोज़ वर्चुअल मशीन के अंदर तुम इस ब्लॉब को भी माउंट कर सकते हो using N F S V three. यानी कि अगर आप कोई ब्लॉब आपने बनाया है और आप उसको एज अ माउंट करना चाहते हो किसी मशीन के अंदर, तो आप उसको इनेबल कर सकते हो यहाँ पर। तो यहाँ पर N F S V three का यही काम है कि आप लिनक्स या विंडोज़ वर्चुअल मशीन में आप उसको एज अ माउंट करना चाहते हो, एज अ ड्राइव माउंट करना चाहते हो, जैसे कि आप फाइल सर्वर का पाथ माउंट करते थे, तो वैसे आप ब्लॉब को अगर करना चाहते हो तो आप इसको इनेबल कर दो। ओके, अगला आता टैग, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। मैं सीधा रिव्यू प्लस क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और इसको मैं यहाँ पर सीधा आप वेरीफाई कर सकते हो यहाँ पर, और उसके बाद हमने सब वेरीफाई कर लिया और मैं इसको क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो जब तक ये क्रिएट होता है मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। सो दोस्तों, अपना Azure storage account बन चुका है। मैं गो टू रिसोर्स पे जाता हूँ और ये आपका Azure storage account का पेज खुल गया। अब यहाँ पर देखिए, जैसे मैंने वीडियोस में बताया था लास्ट के कि यहाँ पर जब भी स्टोरेज अकाउंट बनाते हो तो मेजरली यहाँ पर चार सर्विसेज रहती हैं। एक आपका ब्लॉब हो गया, ये एक्चुअली पहले ब्लॉब लिख के आता था लेकिन अभी कंटेनर्स आता है। कंटेनर पे जाएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको एक कंटेनर बनाना पड़ेगा और उसके अंदर आप ब्लॉब को अपलोड कर सकते हो। ओके, उसी तरह यहाँ पर आपका फाइल शेयर आता है। अगर आपको एस एम बी प्रोटोकॉल के थ्रू आप फाइल शेयर करना चाहते हो किसी भी अपने टीम मेंबर के साथ या किसी क्लाइंट के साथ, तो आप यहाँ पर फाइल शेयर भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो, जो कि मैं आने वाले वीडियोस में आपको बताने वाला हूँ। उसी तरह टेबल्स है, उसी तरह क्यूज़ है। तो ये सब जो है आपके चारों के चारों फीचर्स इसमें आ गए हैं, क्योंकि आपको याद होगा कि मैंने स्टोरेज काइंड जो है storage V two latest use किया हुआ है। अगर मैं स्टोरेज काउंट ब्लॉब सेलेक्ट करता तो मुझे ये तीन ऑप्शन नहीं दिखते, मुझे सिर्फ कंटेनर का ही ऑप्शन दिखता। ओके, तो ये था Azure storage account के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए चैनल को और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया है तो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। So thanks for watching this video.